Hello friends, अगर आपने वीडियो पे क्लिक कर दिया है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, पेरेंट्स की गलती की वजह से बच्चे का जो पैर है वो टेढ़ा हो सकता है, बच्चे का पैर छोटा बड़ा भी हो सकता है, नौकनी की समस्या हो सकती है। और बच्चे का जो पैर का ये तालू होता है फ्रेंड्स, जो थोड़ा गहरा होना चाहिए, वो भी चिपटा एकदम स्लिम बराबर हो जाता है ना, जिसे हम लोग फ्लैट फुट बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ऐसा हो गया तो चाह के भी हमारा बच्चा इन फ्यूचर जब वो बड़ा हो रहा है तो आर्मी, एयरफोर्स, जो भी मतलब पुलिस डिपार्टमेंट या एयरफोर्स या नेवी जो भी है, वो हमारा बच्चा ज्वाइन नहीं कर पाएगा। तो फ्रेंड्स, ऐसी गलती ना हो, आगे फ्यूचर में भुगतना ना पड़े, इसलिए आप इस वीडियो पे बने रहिए। और ऐसा होता क्यों है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बात कर लूँ कि वॉकर, कुछ पेरेंट्स क्या करते हैं, बच्चा छः महीना कंप्लीट किया तो इसे वॉकर ले आते हैं घर में। अब वॉकर लाने के बाद सोचते हैं कि अब बच्चे को बस, बच्चा मेरा दौड़ना शुरू कर देगा वॉकर में, है अपने शौकीनी के चक्कर में बच्चे का जीवन नाश देते हैं। तो उसमें क्या करते हैं, बच्चे को डाल देते हैं और डालने के बाद फिर बच्चे को चलाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, फोर्सफुली बच्चे को आप क्यों चला रहे हैं, हैं? आपका बच्चा छोटा है, अपने समय से वो चलेगा ही चलेगा, आपको फोर्स नहीं करना है, ठीक है। क्यों? जब बच्चा माँ के पेट में होता है, सातवें आठवें महीने में माँ को बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगती है, तो माँ चाहे कि नहीं बच्चा अभी ये निकल के बाहर आ जाए, तो ऐसा होता है? नहीं होता है। जब बच्चे का पूरा नौ महीने कंप्लीट हो जाता है तभी ये बच्चा बाहर आता है। पहले आ जाए तो फिर प्रीमेच्योर रहता है, फिर वही लेके डॉक्टर के यहाँ भागो, शीशे के जार में रखो, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत पड़ती है। तो सेम चीज़ यहाँ भी है, अगर आप बच्चे को वॉकर में डाल के फोर्सफुली चला रहे हैं तो जो हमारा बच्चा है वो क्या होगा, पैर उसका टेढ़ा हो जाएगा, क्योंकि बच्चे का पैर जो है अभी बहुत कमज़ोर है फ्रेंड्स, उसकी हड्डियाँ भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, मतलब कि वो फोर्स लगा ही नहीं पा रहा। आप उसको वॉकर में डाल दिए, चलो चलो चलो, या वॉकर खींच रहे हैं, तो इससे क्या होगा, मेरा बच्चा वो पूरा पैर या तो रख नहीं पाएगा, एक पैर लटका के एक पैर ऊपर रहेगा, एक पैर लटका के किसी तरह वो धरती छुआ रहेगा, है फर्श छुआ रहेगा, तो उससे क्या होगा, बच्चे के पैर मतलब छोटा बड़ा भी हो सकता है, ठीक है। फिर अगर बच्चा दोनों पैर पा रहा है तो क्या करेगा, वो अपने ये जो उंगली होती है उसके बराबर पे ऐसे खड़ा रहेगा, है। तो उससे क्या होगा, बच्चे का जो ये वाला जो पार्ट होता है घुटने के नीचे वाला, वो भाग मतलब इधर उधर टेढ़ा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ऐसी गलती ना करें ना। हमारा जो बच्चा होता है वो एकदम कुम्हार के मटके की तरह होता है। भाई कुम्हार का मटका होता है, शुरू में उसको भी खूब एकदम बढ़िया से सजो सजो के सुंदर सुंदर हाथों से उसे जिस आकार में ढाला जाता है उसी आकार में वो ढल जाता है। अब बच्चे को हम तो किस आकार में ढाल रहे हैं, वॉकर में डाल के उसका पैर टेढ़ा कर रहे हैं, तो फिर आगे वही पैर टेढ़ा ही रह जाएगा, जो कि हमें दो साल तीन साल बाद लगेगा आइडिया कि अरे बच्चे का पैर टेढ़ा हो गया है। शुरू में तो बहुत माँ बाप अपने शौकीनी में डाल दिए बच्चे को, तो ऐसी गलती मत करिए ना।
और फ्रेंड्स, हम आपको ये बताना चाहेंगे कि जो बच्चे का पैर टेढ़ा होता है तो एक दिक्कत और भी होती है कि मालिश बच्चे के सही से नहीं हो पाता है ना, या आपने वॉकर में डाल दिया बच्चे का पैर टेढ़ा हो गया, या वॉकर में आप चला रहे हैं लेकिन मालिश उस तरीके से नहीं हो रही है, तो उससे भी बच्चे को दिक्कत हो सकती है। अब हम आपको बता दें कि मालिश भी कैसे करना है, क्योंकि अगर आपको थोड़ा भी लग रहा है कि हमारे बच्चे का पैर टेढ़ा हो रहा है तो मालिश भी अच्छे से बेहतरीन तरीके से करें। ये बच्चे का मान लीजिए कि पैर है, अब इसको बिल्कुल ऐसे एक हाथ से पकड़ना और ऐसे ऐसे खूब बढ़िया से दबा के घुटने के पास से सीधा करके मालिश करना, और ये आपको चारों तरफ से ऐसे ऐसे करना है ताकि जो बच्चे के पैरवा रहे वो एकदम बराबर रहे ना। आप अपनी गलती बच्चे को मत भुगतवाइएगा। अब हम बात करेंगे फ्रेंड्स कि बच्चे को वॉकर में कब से डालना चाहिए। अगर ये नहीं जानेंगे तब ये ना गलती कर बैठेंगे। तो हमें हमारे बच्चे को 9-10 महीने थोड़ा उसका जो हड्डियां हैं मजबूत होने में लग जाता है, उसका जो पैर है वो पूरी तरीके से मजबूत होने में 9, 10, 11 महीने भी लग सकते हैं ना। वो तो हमारे बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है कि बच्चे का ग्रोथ कैसा हो रहा है, कैसी उसकी केयरिंग हो रही है, कैसे लोग केयर कर रहे हैं घर वाले, कैसी उसकी मालिश हो रही है। तो फ्रेंड्स, जब बच्चा हमारा 10 महीना कंप्लीट कर ले, 11वें महीने में जाए, तब आप उसको वॉकर में डालें। और वॉकर में डालने के बाद ये ध्यान दें कि आप पहले उस पर नोटिस करें कि बच्चा आपका खुद से वॉकर दोनों पैर बाकायदे तलुआ उसका धरती छू रहा है, वो खुद से चल रहा है, तब आपके लिए ठीक है। नहीं तो फिर भी अगर आप देख रहे हैं कि बच्चा ऐसे बिल्कुल उंगली के बल, बल पे चल रहा है या फिर वॉकर पे बहुत ज़्यादा फोर्स लगा के आपको पीछे से ढकेलना पड़ रहा है, तो बिल्कुल मत डालें। अगर ऐसी नौबत आए तो साल भर बाद डालें आप, ठीक है। और फ्रेंड्स, जब आप बच्चे को वॉकर में डाल रहे हैं तो एक समय में बहुत ज़्यादा देर तक ही नहीं कि आप अपना काम कर रहे हैं, बच्चा दिन भर वॉकर में घूम रहा है, ये गलती मत करिएगा। बच्चे को मैक्सिमम 20 से 25 मिनट वॉकर में रखें, उसके बाद फिर बच्चे को निकालना है। और दिन भर में 2 से 3 बार, मतलब कि अगर हम कह लें कि 1 से 1.5 घंटा आप वॉकर में रखें, वो भी 3-4 टाइम में, एक साथ में 1.5 घंटा तक नहीं, तभी आपका बच्चा ठीक रहेगा। नहीं तो बार बार वॉकर में रहने की वजह से नौकने की भी समस्या हो सकती है, हैं? तो गलती ना करें फ्रेंड, जितना हो सके अपने बच्चा के अपने गोदी में लेके खिला लो, ज़बरदस्ती ना करो। और बच्चा अगर थोड़ा बड़ा हो जाए ना, आपको लग रहा है कि 9 महीना 10 महीना हो गया, पड़ोसी बच्चा चल रहा है, हमारा बच्चा तो चल ही नहीं रहा है, तो फोर्स ना करें, क्योंकि जो बच्चा होता है वो भाई सबकी अपनी अपनी बॉडी होती है ना, तो सब लोग एक जैसे नहीं होते, कोई ज़्यादा काम करता है, कोई कम काम करता है, तो बच्चे पे फोर्स ना करें। बच्चा आपका धीरे धीरे खुद ही आपको साइन देने लगेगा कि हाँ अब मैं चलने के लिए तैयार हूँ, वो कुछ पाएगा, पकड़ के खड़ा होना चाहेगा, फिर आप उसको उंगली पकड़ के हल्का हल्का चलाइए, देखिए चल रहा है। तो अगर आपका बच्चा थोड़ा थोड़ा कोशिश कर रहा है चलने की, तब आप उसको हल्का हल्का चलाइए, नहीं कि एक दिन उंगली पकड़े बस चले गए 400 मीटर तक, ऐसा मत करिए। बस थोड़ा सा कुछ सेकंड चलाइए, फिर बच्चे को आप बैठा दीजिए। ऐसे हल्का हल्का धीरे धीरे बढ़ाते रहिए, तब आपका बच्चा चलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.